Hello baccho, aap sabhi का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम सॉल्व करेंगे 18 teams के knockout fixture को, जिसमें हम देंगे चार seeding. तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे total number of team 18। 18 एक इवन संख्या है। Total number of matches n minus one ये फॉर्मूला होता है जिससे हमें पता चलता है कि हमारे नंबर ऑफ मैचेस कितने होंगे। तो 18 minus one is equal to 17 matches. इसके बाद हमें लिखना है number of team in upper half. तो यहाँ पे number of team in upper half n upon two, क्योंकि यहाँ पे इवन में थी तो यहाँ पे हो जाएगा 18 अपॉन टू, कट करने पे आपका निकल के आएगा 9 teams. ठीक इसी तरीके से number of team in lower half n upon two, eighteen upon two, cut करने के बाद आपका निकल के आता है 9 teams. अब इसके बाद जो नंबर आता है अगला, टोटल नंबर ऑफ बाइज, इसका सीधा सिंपल फॉर्मूला होता है next highest power of two minus total number of team. तो टोटल नंबर ऑफ टीम 18 है और next highest power of 2 होती है 32। ठीक है, तो 32 से आप माइनस करेंगे 18 को, तो यहां पर आपका निकल के आएगा 14 बाईस। अब जब हमें 14 बाईस पता चल गई हैं तो अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, अगला स्टेप है हमारा number of byes in upper half. तो फॉर्मूला हो जाता है एन बी अपॉन टू, यहाँ पर इवन संख्या में है इसलिए हमारा N B upon two formula लगा है, तो 14 अपॉन टू कट करने के बाद आपका 7 बाईस। ठीक इसी तरीके से number of byes in lower half N B upon two, तो हो जाएगा आपका 14 अपॉन टू, कट करने पे आपका निकल के आएगा 7 बाईस। तो इससे पता चल गया कि आपके अपर हाफ में भी 7 बाईस है और लोअर हाफ में भी 7 बाईस है। अब नंबर आता है आपका नंबर ऑफ राउंड्स के लिए। तो नंबर ऑफ राउंड्स के लिए आप लिख सकते हैं two into two into two into two into two, one two three four five. तो आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं 2 की पावर 5। तो यहाँ पे जो पावर होती है यही आपकी राउंड्स की संख्या हो जाती है। तो यहाँ पे आपको पता चल गया 5 राउंड में आपका पूरा टूर्नामेंट खत्म हो जाएगा। अब उसके बाद आपका अगला जो स्टेप आता है वो आता है teams इन ईच क्वार्टर। तो आपको पता होना चाहिए कि हर एक क्वार्टर में, क्योंकि ये 16 से ज़्यादा टीमें हैं तो हमें क्वार्टरली बनाना है और हर एक क्वार्टर में कितनी टीमें आएंगी, टीम का डिस्ट्रीब्यूशन हम यहाँ पे सीखेंगे। ऐसी संख्या जो नंबर ऑफ टीम से कम हो और 4 हिस्सों में बराबर डिस्ट्रीब्यूट हो सके, तो वो 18 को 4 हिस्सों में नहीं कर सकते हैं, हम 16 को कर सकते हैं। तो हम 16 के 4 हिस्सों करेंगे तो हो जाएगा आपका 4 4 4 और 4, ये आपकी 16 टीम हो गई। अब 16 के बाद 17 और 18 दो टीम बची, तो 16 के बाद जो 17 टीम है वो जाएगी आपकी फर्स्ट क्वार्टर में उसके बाद जो आपकी अगली अठारहवीं है वो आपकी जाएगी थर्ड क्वार्टर में। इस चीज़ को हमेशा ध्यान रखिएगा, बैलेंस अपर हाफ और लोअर हाफ में बैलेंस के लिए इस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। अगर इसके बाद नाइनटीन भी होती तो वो जाती है आपकी सेकेंड क्वार्टर में, ठीक है। तो अब हो जाएगा आपका यहाँ पे प्लस वन और यहाँ पर हो जाएगा प्लस वन। तो आपके first quarter, second quarter, third quarter and fourth quarter में टीमों की संख्या हो जाएगी पाँच, चार, पाँच और चार। तो चलिए इसके बाद चलते हैं हम अपने fixture पे। तो यहाँ पे आपके लिए पहले से हमने लिख रखी हैं teams, round one, round two, round three, round four, round five. ठीक इसी तरीके से हमने upper half and lower half किया हुआ है। नाइन teams के बाद कट लगाया हुआ है क्योंकि यहाँ पर जो हमारी टीमों की संख्या थी वो अपर हाफ में नौ और लोअर हाफ में भी नौ थी। उसके बाद हमने क्वार्टरली डिस्ट्रीब्यूट भी किया है। फर्स्ट क्वार्टर में आपकी पांच टीमें हैं, सेकंड में आपकी चार हैं, फिर उसके बाद थर्ड में पांच हैं और उसके बाद आपकी फोर्थ में चार हैं। तो चलिए अब हमें seeding देनी है चार टीमों को। seeding देने का पैटर्न सेम बाईस देने के पैटर्न की तरह ही होता है। तो यहाँ पर हम जो सबसे पहली seeding देंगे वो टीम देंगे हम लोअर हाफ की लास्ट टीम को। तो यहाँ पे आप एस लिख देंगे ब्रैकेट के अंदर। एस का मतलब होता है seeding, ठीक है। आप अलग से भी यहाँ पे लिख सकते हैं एस स्टैंड फॉर seeding. तो यहाँ पे जो हमारा फर्स्ट seeding है वो जाएगा लोअर हाफ की लास्ट टीम को। उसके बाद जो हमारी सेकंड seeding जाएगी वो हमारी जाएगी अपर हाफ की फर्स्ट टीम को। उसके बाद जो हमारी थर्ड seeding जाएगी वो हमारी जाएगी लोअर हाफ की फर्स्ट टीम को। उसके बाद जो अगली आपकी जाएगी जो चौथे नंबर की है वो जाएगी आपकी अपर हाफ के लास्ट टीम को। तो इस तरीके से ये एस आपके seeding के लिए हमने यहाँ पर लिख दिया है। तो अब नंबर आता है बाई डिस्ट्रीब्यूशन का। तो अब बाई डिस्ट्रीब्यूशन करने का तरीका आप देख सकते हैं कि हमें ये पता है कि अपर हाफ में आपको सेवन बाईस देनी है, तो उसको बाईस देने का जो पैटर्न होता है सेम फॉलो करना है। तो यहाँ पे आप नीचे नहीं देखेंगे, आप फर्स्ट क्वार्टर और सेकंड क्वार्टर को अपर हाफ और लोअर हाफ की तरह ट्रीट करेंगे और बाई डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो आपकी जो फर्स्ट बाई जाएगी वो यहाँ जाएगी नाइन टीम को। उसके बाद सेकंड जो बाई जाएगी आपकी जाएगी फर्स्ट टीम को। उसके बाद आपकी लोअर हाफ की फर्स्ट टीम को, उसके बाद अपर हाफ की लास्ट टीम को, इसके बाद आपकी जो जाएगी वो जाएगी लोअर हाफ की लास्ट टीम को, सेकंड लास्ट टीम को। इसके बाद आपकी जो अगली जाएगी वो जाएगी अपर हाफ की सेकंड टीम को। इसके बाद आपकी जो अगली जाएगी वो जाएगी आपकी लोअर हाफ की सेवन टीम को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो आपकी सेवन जो बाईस हैं वो फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर मतलब अपर हाफ में फिक्स हो गई हैं। ठीक इसी तरीके से आपको करना है लोअर हाफ में। तो यहाँ पर जो आपकी फर्स्ट बाई जाएगी वो जाएगी लोअर हाफ की लास्ट टीम को, उसके बाद जाएगी आपकी टेंथ टीम को, इसके बाद जाएगी आपकी फिफ्टीन टीम को, इसके बाद जाएगी आपकी फोर्टीन टीम को, इसके बाद जाएगी आपकी सेवनटीन टीम को, इसके बाद जाएगी आपकी इलेवेंथ टीम को और इसके बाद जाएगी आपकी सिक्सटीन टीम को। तो ये बाई डिस्ट्रीब्यूट करने का तरीका होता है। तो इसको आपको सेम एग्जैक्ट इसी तरीके से फॉलो करना है। तो चलिए अब फर्स्ट राउंड के हम मैच करा लेते हैं। तो आपका जो फर्स्ट राउंड में मैच होगा वो टीम थर्ड का होगा फोर के साथ। ये मैच नंबर वन है, इन दोनों मैच होगा तो यहाँ पे थ्री विन कर जाएगी। उसके बाद आपका जो अगला मैच होगा वो होगा आपका ट्वेल्व का थर्टीन के साथ, इसमें से ट्वेल्व को विन कर देते हैं और ये मैच नंबर आपका टू है। तो अब आप सेकेंड राउंड के मैचेस कराएंगे। तो यहाँ पर जो सेकेंड राउंड का मैच होगा वो होगा आपका फर्स्ट टीम का होगा सेकेंड के साथ, उसके बाद होगा आपका जो थर्ड टीम है इसका होगा जो जीत कर आई है फाइव के साथ। इसी तरीके से आपका सिक्स का होगा सेवन के साथ, ये सेकेंड राउंड के मैचेस है। उसके बाद होगा आपका एट का नाइन के साथ, ठीक इसी तरीके से होगा आपका टेन का इलेवन के साथ। यहाँ पे हम इनके विनर्स भी निकालते जाते हैं। तो यहाँ पे वन और टू में वन हो गया विजेता, यहाँ पे थ्री और फाइव में मैच हुआ तो यहाँ पे फाइव ने विन कर लिया, यहाँ पर आपका सेवन और सिक्स में से सेवन ने विन कर लिया, एट और नाइन में से यहाँ पे नाइन ने विन कर लिया, यहाँ पे टेन और इलेवन में मैच हुआ तो यहाँ पे टेन ने विन कर लिया। उसके बाद आपका जो अगला मैच हुआ वो हुआ आपका ट्वेल्व टीम का फोर्टीन टीम के साथ, तो यहाँ पर आपका फोर्टीन ने विन कर लिया। उसके बाद आपका होगा अगला मैच फिफ्टीन का सिक्सटीन के साथ, यहाँ पे आपका सिक्सटीन ने विन कर लिया। उसके बाद जो आपका अगला मैच होगा सेवनटीन और 18 के साथ, तो यहाँ पर आपका 18 ने मैच विन कर लिया। तो इस तरीके से आपके ये सेकेंड राउंड के मैचेस हो गए। तो अब यहाँ पे हम मैच नंबर डाल देते हैं, match number three, match number four, match number five, six, seven, eight, nine, ten. उसके बाद आपका जो अगला मैच होगा, जो थर्ड राउंड में जो मैचेस होंगे वो होगा वन का फाइव के साथ, विन करेगा वन। उसके बाद होगा आपका सेवन का नाइन के साथ, विन करेगा नाइन। उसके बाद होगा आपका अगला टेन का होगा फोर्टीन के साथ, यहाँ पे फोर्टीन विन कर जाएगी। उसके बाद होगा आपका अगला मैच सिक्सटीन का एटीन के साथ, यहाँ पे सिक्सटीन आपकी विन कर जाएगी। यहाँ पर आपका मैच नंबर हो गया यहाँ पे इलेवन, यहाँ पे हो गया ट्वेल्व, यहाँ पे हो गया थर्टीन, यहाँ पे हो गया फोर्टीन। इसके बाद जो आपके सेमीफाइनल मैच होंगे वो वन का होगा नाइन के साथ और यहाँ पे विन करेगा नाइन। इसी तरीके से आपका फोर्टीन का मैच होगा सिक्सटीन के साथ, यहाँ पे करेगा सिक्सटीन विन। और यहाँ पे आपका मैच नंबर हो गया ये फिफ्टीन और ये हो गया आपका सिक्सटीन। और जो आपका फाइनल मैच होगा वो मैच नंबर है आपका सेवनटीन।
तो इस तरीके से हमें पता चल गया कि हमारा fixture अभी तक बिल्कुल सही चल रहा है। नाइन और सिक्सटीन का जो फाइनल मैच होगा, इसमें से जो विनर होगा वो होगा टीम सिक्सटीन। तो यहाँ पर जो हमें विनर मिल चुका है वो टीम नंबर सिक्सटीन है। तो इस तरीके से हमारा fixture तैयार हो जाता है। यहाँ पे काफ़ी बच्चों को डाउट होता है यहाँ पर कि seeding और स्पेशल seeding में क्या अंतर होता है। यहाँ पे ध्यान रखिएगा कि स्पेशल seeding और seeding में ये अंतर होता है कि जो seeding वाली टीम होती है ये स्ट्रॉन्ग टीम होती है, और जो स्पेशल seeding वाली होती है ये स्ट्रॉन्गेस्ट होती है, मतलब सबसे मजबूत टीमें होती हैं। तो ये सीधे क्वार्टर फाइनल में खेलती हैं। और जो seeding वाली टीम होती है इनको आपको फिक्स करना होता है अलग अलग क्वार्टर्स में, ताकि ये शुरुआती दौर में ही आपस में खेल के बाहर कंपटीशन से ना चली जाएं और कंपटीशन का जो मज़ा है वो कहीं ख़राब ना हो जाए। और यहाँ पर मैं आपको एक और बात बता दूं कि बहुत से बच्चे यहाँ पे seeding को लेकर थोड़े कंफ्यूज हो जाते हैं। आपको सिर्फ स्टार्टिंग बाइज जो होती हैं वहीं पे आपको दो seeding या चार seeding देने के लिए क्वेश्चन में कहते हैं, तो वहाँ पे सिर्फ आपको seeding ही लिखना होता है। जैसे हमने यहाँ पे seeding लिखा है, यहाँ पे seeding लिखा है और यहाँ पे और यहाँ पे, क्योंकि इस क्वेश्चन में चार देनी थी। और स्पेशल seeding होती है तो उन टीमों को आपको माइनस कर देना होता है टोटल नंबर ऑफ टीमों में से। ठीक है, तो उम्मीद है बच्चों आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। तो उम्मीद है बच्चों हमारा ये video आपको अच्छा लगा होगा। हमारे video को like करें, Comment करें, सब्सक्राइब करें और अपने सभी दोस्तों में इसको शेयर कर दें जो भी physical education में कोई भी प्रॉब्लम फेस कर रहे हों। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आपको कहीं पर कोई भी डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में Comment में लिख सकते हैं। हमारा WhatsApp नंबर हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, आप WhatsApp नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। वहीं पर हमारा टेलीग्राम का चैनल दिया हुआ है, आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इसी तरीके के वीडियोज़ के लिंक वहाँ पर आपको मिलते रहते हैं। तो बच्चों अगले video तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
Everybody asked me how I know. I smiled at them and said she told me so. Everybody asked me.